जय मसीह की दोस्तों, आज के स्वर्गीय मन्ना का भाग हमने लिया है सभोपदेशक की पुस्तक, उसका बारहवां अध्याय और उसका पहला वचन। वचन कहता है, अपनी जवानी के दिनों में अपने सृजनहार को स्मरण रख, इससे पहले कि विपत्ति के दिन और वे वर्ष आए जिनमें तू ये कहे, इनमें मेरा मन नहीं लगता। धन्यवाद पिता परमेश्वर, तेरी चेतावनियों में सत्यता है, प्यार है परमेश्वर, शिक्षा है। धन्यवाद पिता परमेश्वर। दोस्तों, वचन हमें क्या बताता है? वचन हमें बताता है कि अगर हम अपने जवानी के दिनों में परमेश्वर को याद नहीं रखेंगे, अगर हम उसके ज्ञान को अपने दिल में नहीं रखेंगे, अगर हम नहीं जानेंगे कि परमेश्वर कौन है, उसने सृष्टि क्यों बनाई, उसने क्यों हमें भेजा इस धरती पर, हमारा क्या उपयोग है, हमें क्या करना है, कहाँ जाना है, अगर ये सारी शिक्षा हमारे पास नहीं है, हमारे बच्चों के पास नहीं है, तो जवानी के दिन संघर्ष से बीतेंगे। और जब थोड़ी सी विपत्ति आएगी आप उकचा जाएंगे, आप परेशान हो जाएंगे, आपके बच्चे परेशान हो जाएंगे। और जब परेशान हो जाएंगे तो पाप में पड़ जाएंगे, गलत संगति में पड़ जाएंगे, क्योंकि उनके पास ज्ञान नहीं है, उनके पास शिक्षा नहीं है, उनके पास उनके पास परमेश्वर नहीं है, उनके पास संसार है। वो संसार को लेकर चल रहे हैं, वो संसार को ही सत्य समझ रहे हैं, क्योंकि आपने बताया नहीं, आपने बताया नहीं कि परमेश्वर स्वर्ग में है और परमेश्वर जीवित है और परमेश्वर आपसे प्यार करता है। और परमेश्वर हमने परमेश्वर ने हमें क्यों रचा? ताकि हम इस दुनिया को सत्य बताएं। क्यों रचा परमेश्वर ने आपको? क्योंकि आप की द्वारा परमेश्वर की महिमा हो। इफिसियों एक बारह कहता है कि हम उसकी महिमा का कारण बने, इसलिए परमेश्वर ने हमें चुना है। हम उसकी ज्योति हैं, इसलिए हमारे बच्चों के पास वो ज्ञान होना बहुत ज़रूरी है। भजन संहिता 127 का तीसरा कहता है, देखो बच्चे यहोवा के दिए हुए दान हैं, गर्भ का फल उनकी ओर से प्रतिफल है। सुना दोस्तों, परमेश्वर जो बच्चा आपकी गोद में डालता है, परमेश्वर जो बच्चा एक माँ के गर्भ से पैदा करता है, वो बच्चा उसके लिए एक दान है और उस दान को संभालना हमारा काम है। एक दान के रूप में हमें उस बच्चे को लेना है, हमें उस बच्चे को पहली शिक्षा देनी है परमेश्वर की। पहली शिक्षा देनी, उसको बताना है कि परमेश्वर कौन है, परमेश्वर ही उसका माता पिता है। हमें उसको बताना है कि हम उसके माता पिता नहीं हैं, परमेश्वर उसका माता पिता है और वो सत्यता के साथ जीवित है और वो परमेश्वर आपसे प्यार करता है। उसने अपने इकलौते पुत्र का बलिदान दिया और वो परमेश्वर मुसीबतें लेकर नहीं आता है, दुख लेकर नहीं आता है, बीमारियां लेकर नहीं आता है। वो परमेश्वर हमें सुख देने के लिए इस धरती पर भेजता है। ये सारा ज्ञान हमें होना चाहिए, ये, ये सारा ज्ञान हमारे बच्चों को होना चाहिए, ताकि विपत्ति आए तो वो समझ जाए कि शैतान विपत्तियों को लेकर आ रहा है, आजमाइशें आए तो वो समझ जाए कि शैतान, आपका शैतान हम हमें इस परीक्षा में डाल रहा है। मेरे दोस्तों, बहुत जरूरी है ये ज्ञान हम अपने बच्चों को दें। हम हन्ना को याद करिए, हन्ना के पास बच्चा नहीं था और हन्ना ने परमेश्वर से वाचा बांधी थी कि मैं जो बच्चा होगा मैं उसे परमेश्वर को दे दूंगी। हालेलुया।
लेकिन तीन साल तक हन्ना ने अपने बच्चे का कोई जन्मदिन नहीं मनाया, कोई उपहार नहीं उसने स्वीकार किया, कोई मिठाई स्वीकार नहीं की, कोई बच्चे के लिए प्रेजेंट आपका स्वीकार नहीं किया। उसने अपने बच्चे को दूध पिलाते हुए यहोवा के बारे में बताया, परमेश्वर के बारे में बताया। उसका नाम शमूएल रखा। शमूएल का मतलब है कि परमेश्वर की ओर से मुझे मिला है। वो जब भी उस अपने बच्चे को शमूएल बुलाती थी, उसे याद था कि वो परमेश्वर की ओर से मिला है। उसने वो शिक्षा दी, उसने वो ज्ञान दिया शमूएल को, वो ज्ञान दिया कि जब वो तीन साल का बच्चा, जब उसने यहोवा के मंदिर में शमूएल को छोड़ा, तो शमूएल ने अपनी माँ को, अपने बाप को पीछे मुड़कर नहीं देखा, क्योंकि उसके पास ज्ञान था, उसके सामने पिता था। वो जानता था कि मेरा पिता कौन है, वो जानता था कि मेरा, मुझे आशीष देने वाला कौन है, वो जानता है मुझे, वो जानता था कि मुझे संसार में क्या करना है। और इसीलिए जब शमूएल बड़ा हुआ, Bible बताती है कि उसके मुख से जो निकलता था वो पूरा होता था। परमेश्वर ने उसके मुख से निकली हुई हर वाणी को पूरा किया, क्योंकि वो जानता था परमेश्वर कौन है, वो जानता था कि मुझे क्या करना है, वो जानता था कि मुझे क्यों आया है। क्यों? क्योंकि हन्ना ने बचपन में ही उसे परमेश्वर के ज्ञान से भर दिया था। उसने उसको स्कूल नहीं भेजा, उसने उसको कॉलेज नहीं भेजा, उसने उसको कोई डिग्री नहीं दिलवाई, उसने डिग्री दिलवाई तो परमेश्वर के ज्ञान की। तो दोस्तों, हमें अपने बच्चों को ज्ञान से भर देना है। शुरू से ही हमें अपने बच्चे को परमेश्वर का ज्ञान देना है, यीशु मसीह का ज्ञान देना है, हमें उसे बताना है कि वो कौन है। और जब वो बच्चे बड़े होंगे तो वो परमेश्वर से दूर नहीं होंगे, वो शैतान को जान जाएंगे। कैसी भी विपत्ति आएगी, कैसी भी आजमाइश आएगी, कैसी भी परीक्षा आएगी, लेकिन बच्चे डटकर उसका मुकाबला करेंगे, क्योंकि वो जानते हैं कि हमारा यहोवा परमेश्वर हमारे साथ है, जीवित है और वो हमसे प्यार करता है और वो हमारे लिए कुछ भी कर सकता है। हालेलुया। तो आइए दोस्तों, इस सुबह हम प्रार्थना करते हैं और आज से वाचा बांधते हैं कि अपने बच्चों को, और अपने ही बच्चों को नहीं, अगर पड़ोस में कोई बच्चा मिले उससे कहिए परमेश्वर के बारे में। अगर कहीं कोई बच्चा हमें दिख जाए पास में, उससे कहिए। गार्डन में आप जाएं और बच्चों को खेलते हुए देखें, उन्हें शिक्षा दीजिए परमेश्वर के बारे में। यही ज्ञान है, यही ज्ञान हमें बांटना है, क्योंकि हम महिमा का कारण बने, परमेश्वर ने इसलिए हमें चुना है। आइए हम धन्यवाद देते हैं पिता परमेश्वर तेरे पवित्र सामर्थ्य नाम के लिए। परमेश्वर धन्यवाद, इन बच्चों के लिए आशीष मांगते हैं, सुनने वाले हर भाई बहन के लिए ज्ञान सुबुद्धि मांगते हैं परमेश्वर, ताकि तेरा ज्ञान इन बच्चों के द्वारा संसार तक पहुंचे। ये बच्चे जब तेरा ज्ञान हासिल करें तो एक योद्धा की तरह अपने जीवन को बिताएं। यीशु मसीह के पवित्र सामर्थ्य नाम से मांगते हैं, धन्यवाद देते हैं। प्रार्थना आपने सुनी और कबूल की है। मैं नहीं, मैं नहीं।